ये देखे दोस्तों, आज हमने बनाया है बहुत ही रिच एंड क्रीमी बेलकुल रेस्टोरंट स्टाइल टेमेटो सूप ये जितना अच्छा देखने में लग रहा है उससे भी कई जाधा टेस्टी इसका टेस्ट है एक बार इसको बना कर पिएंगे तो इसका टेस्ट कभी भूल नहीं पाएंगे चलिए फटावट से देखते हैं कि इसको असानी से घर पे हम किस तरीके से बना सकते हैं दोस्तों टमैटो सूप बनाना है तो सबसे पहले तो हम लेंगे टमैटो जी हाँ टमैटो तो हमें लेना ही पड़ेगा उसके बाद हम इसको चोटे-चोटे पीसे में काट लेंगे आप इसको किसी भी तरीके से काट सकते हैं कि कोई करना तो हमें इसे फ्राई ही है मगर अगर अब चोटे-चोटे काटेंगे तो यह अच्छे से भुनेगा और इसका टेस्ट भी काफी बढ़िया आएगा अब टमाटर हमारा कट चुका है अब लेगे एक पैन और उसमें डालेंगे धेर सारा बटर जी हाँ दोस्तों बटर में इसको फ्राइ करेंगे अब हमारा बटर जो हो हलका हलका गरम होने लगा है तो इसमें डालेंगे हम चॉप्ट कार्लिक और चॉप्ट जिंजर हलका से सौटे कर ले अब इसमें एड़ करें हमारे बारिक कटेवे टमाटर और इसको अच्छे से भून ले लगबार एक से दो मिनिट तक हम इसको भूने दोस्तों जितने अच्छे से हम टमाटर को भूनेंगे उतना ही अच्छा हमारे सूप का फ्लेवर आएगा रेस्टोन में भी टमाटर को अच्छे से भूना जाता है जैसे उसका फ्लेवर काफी बढ़िया आता है इसमें एड करें सॉल्ट और सॉल्ट डालने के बाद टमाटर जो है वो पानी छोड़ेगा तो हमें अपने पानी को भी सुखाना है लगबग 2-3 मिनट तक अच्छे से पकाने के बाद हम इसमें एड़ करेंगे शुगर अब शुगर डालते ही आप देखेंगे कि हमारा टमाटर जो है वो ठिक होने लगा है और उसमें काफी बढ़िया कलर भी आने लगा है एड़ करें टमाटो केचप दोस्तों टमाटो केचप हमारे सूप को बढ़िया फ्लेवर के साथ-साथ बढ़िया कलर भी देगा क्योंकि जो चीज दिखेगी अच्छी वही खाने में भी अच्छी लगीगी अब जब हमारा टमाटर अच्छे से पख गया है तो अब हम इसमें एड़ करेंगे पानी और इसको अच्छे से बॉइल होने देंगे एड़ करें वाइट पेपर वैसे तो दोस्तो हमारे सूप में कलर आ चुका है मगर अभी हम रेस्टरंट स्टाइल सूप बना रहे हैं इसलिए फूड कलर एड़ करना तो बनता है क्यूंकि रेस्टरोंट में हमेशे food color एड़ करके ही बनाया जाता है सूप जिससे उसका color जो है वो काफी बढ़िया आता है एड़ करें बिल्कुल थोड़ा सा food color लगबग एक मिनट तक इसको boil करें लिए दोस्तो हमारा टमाटर जो है वो बढ़िया तरीके से boil हो चुका है और पक चुका है अब हमें इसको चानना है अच्छे से चानेंगे ताकि हमारा सूप बिल्कुल क्रीमी बने अब टमाटर के पल्प को हमें दबा दबा के निकालना है ताकि सारा पल्प जो है हमारा वो च्छन जाए और हमारे सूप में मिल जाए इससे हमारा सूप गाड़ा भी बनेगा और टमाटर का पूरा टेस्ट भी आएगा ये देखे दोस्तों कि अब बढ़िया तरीके से हमने टमाटर को च्छन लिया है और हमारे सूप का बेश तियार हो गया है अब इसको दो मिनिट तक अच्छे से उबा ले जिससे हमारा सूप जो है वो थोड़ा थिक हो जाए अच्छे से बॉयल करने के बाद अब हम इसमें एड़ करेंगे कॉन स्लरी जिससे हमारा सूप जो है वो बिल्कुल थिक हो जाएगा और बिल्कुल ही सूप वाला टेक्शर लेगा दोस्तों कॉन स्लरी को एक साथ ना डालें थोड़ा थोड़ा करके डालें अधरवाइज आपका जो सूप है वो बिल्कुल ही गाड़ा हो जाएगा जो हम नहीं चाहते हम थोड़ा थोड़ा ही इसको डालेंगे और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे ध्यान रखिएका दोस्तों कॉन स्टार्च डालने के बाद हमें इसको कम से कम दो मिनिट तक पकाना है अधरवाइज आपका जो कॉन स्टार्च है वो कच्छा ही रह जाएगा और सूप बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगा अब बस दोस्तों हो गया हमारा बिल्कुल रेस्टोरंट स्टाइल सूप त्यार अब इसको निकालते हैं एक बॉल में और साथी साथ हम सर्फ करेंगे ग्रिल ब्रेड के साथ यहां पे हमने ग्रिल ब्रेड के छोट-छोटे पीसे काट लिए हैं जो सूप के ऊपर डाल कर मज़ा आ जाता है तो इसको हम उपर से डाल लेते हैं देखा दोस्तों डेस्टों जैसा सूप बनाना घर पर बहुत ही आसान है कोई ज्यादा जंजट भी नहीं है और आसानी से पन भी जाता है तो आप भी ज़रूर बनाएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइगा कि आपका टमेटो सूप कैसा बना ठंड बहुत है और आस तो मज़ा आने वाला है सूप पी के तो मैं तो चला सूप पीने दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक और शेर कर दे और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरू करें साथी साथ हमें फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करते रहिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों नई रेसिपी के साथ बहुत जल्दा हुआ तब तक के लिए बाई बाई